प्रस्तुत है माटी की मूर्ति से दूसरा रेखाचित्र बलदेव सिंह। बलदेव सिंह, इसका वाचन मैं अल्पना वर्मा कर रही हूँ। आप मेरे YouTube channel पर सुन रहे हैं। यह ऑडियो फाइल है, स्क्रीन पर लिखा हुआ कॉपीराइट इशू की वजह से नहीं दिखा सकते। बलदेव सिंह, लेखक रामवृक्ष बेनीपुरी जी। टूटे हुए तारे की तरह एक दिन हमने अचानक अपने बीच आकर उसे धम्म से गिरता हुआ पाया। ज्योतिर्मय प्रकाश पुंज दीप्तिपूर्ण, और उसी तरह की तरह एक क्षण प्रकाश दिखला, हमें चकाचौंध में डाल वह हमेशा के लिए चलता बना। जिस दिन वह आया हमें आश्चर्य हुआ, जिस दिन वह गया हम स्तंभित रह गए। पूस की भोर थी। खलिहान में धान के बोझों का अंबार लगा था। उनकी रखवाली के लिए जो कुटिया बनी थी उसके आगे धूनी जल रही थी। खेत में खलिहान पर चारों ओर हल्का कुहासा छाया हुआ था, जिसे छेद कर आने में सूरज की बाल किरणों को कष्ट हो रहा था। काफी चढ़ा था। धीरे धीरे ठंडी हवा सनक कर कलेजे को हिला जाती। सब लोग धूनी को घेरे हुए थे, जिसकी लपट खत्म हो चुकी थी। हाँ, लाल अंगारे चमक रहे थे। ज्यों ज्यों अंगारे पर राख की परत पड़ती जाती, हम नजदीक से नजदीक होते जाते, मानो हम उन्हें कलेजे में रखना चाहते हों। काफी निस्तब्धता थी। दौनी के लिए खलिहान के बीचों बीच जो बांस का खंबा खड़ा था, उसके धान के शीशों वाले छप्पेदार सिरे पर एक काला भुजंग पंछी बैठा। कभी कभी चीख कर उस निस्तब्धता को भंग करने की तुच्छ चेष्टा कर रहा था। उसी समय एक नौजवान आकर दूर से ही मेरे मामा जी को देखकर चिल्ला उठा, पाल आगे चाचा जी। हम सबका ध्यान उसकी ओर गया। एक गबरू जवान, अभी मूछ की मसे भीग रही, रंग गोरा, जिस पर बाल किरणों ने सोना सा पोत रखा था। दाहिने हाथ की बांस की लंबी लाल लाठी, बड़ी सजीली, घनी पोर वाली, गाव दुमसी उतार वाली। बाएं हाथ में लोटा लिए वह शौचादि से लौट रहा था। बादामी रंग का मोटिए का जो लंबा खालीदा कुर्ता पहन रखा था, उसके भीतर से उसके शरीर का गठीलापन और सौंदर्य फूटा पड़ता था। ओ बलदेव, तुम कब आए? बहुत दिनों पर दिखाई दिए। पूरब कमाते हो, खुश रहो, लेकिन हम लोगों को भी भूल मत जाना। शायद दो बरस पर आए हो। यूं ही मामा जी ने उससे पूछताछ की। बड़ी आजीजी से उसने क्षमा मांगी, फिर बोला, चाचा जी अब सोचा है यहीं रहूंगा। बहुत दुनिया देखी, मन कहीं नहीं लगा। ननिहाल से भी जी उब गया। यह पुश्तैनी जमीन जैसे डोर लगाकर खींचती रहती है। सोचता हूँ अब आप लोगों की सेवा में ही जिंदगी गुजार दूं।
नवयुवकों को जब मालूम हुआ बलदेव सिंह यहीं बसेंगे, उनके आनंद का ठिकाना न रहा। बलदेव सिंह के पिता भरी जवानी में मरे। बलदेव जब छोटे से बच्चे थे, उनकी माँ उन्हें लेकर मायके चली गई और तब से वह बेचारे वहीं हैं। जवान होने पर बलदेव पूरब जाने लगे। वहां बंगाल में किसी राजा के दरबार में पहलवानी करते काफी पैसे मिले थे। अब उन्हें अपनी पुश्तैनी जमीन की याद आई। वह घर जो खंडर बन चुका था, एक बार फिर से आबाद हुआ। गांव में उनके आने से नई जान आ गई, जान आ गई, जवानी आ गई। अखाड़ा खुद अ, अखाड़ा खुद गया। अखाड़ा में मिट्टी को नरम करते हैं और अखाड़ा बनाते हैं, उसमें कुश्तियां होने लगी। भोर में कुश्तियां, शाम को पट्टेबाजी, गतका, लाठी चलाना आदि। पैठियां के दिन, यानी जब पैठ लगती है उस दिन मार्केट बोलते हैं, गांव की मार्केट, उस दिन बलदेव सिंह शिष्य मंडली के साथ सदल बल चलते देखते ही बनता। पैठिया के दिन बलदेव सिंह शिष्य मंडली के साथ सदल बल चलते ही देखते बनता। आगे आगे बलदेव सिंह जा रहे हैं, पैरों में बूट जो बंगाल से लाए थे, कमर में धोती जिसे कच्छे की तरह अजीब सी पहनते, अजीब से ढंग से पहनते। वह घुटनों से थोड़ा ही नीचे जाती, घुटनों के नजदीक उसमें चुन्नट होती जिससे चलते समय वह लहराती थी। लंबा कुर्ता गर्दन की बगल में, जिसमें एक, एक ही हुंडी। कुर्ता काफी घेरदार था, बाहाँ का घेरा इतना बड़ा कि हाथी का पैर समा जाए उसमें। गले में सोने की छोटी छोटी ठोस ताबीजों की पंक्ति, जिसमें कुछ चौकोर कुछ चंद्राकार। सिर पर कलंगीदार मुरेठा, जिसका एक लंबा छोर उनकी पीठ पर झूलता। हाथ में सरसों का तेल और कच्चा दूध पिला पिला कर पोसी पाली गई लाल सुर्ख लंबी लाठी, या कभी कभी वह मोटा डंडा जिसमें कुर्ते के नीचे कमर में लटकती हुई गंडासे की फली बात की बात में फिट करके वह साक्षात यम बन सकते थे। अपनी ताकत और हिम्मत का उन्हें इतना विश्वास था कि झूमते हुए सिर ऊंचा किए छाती ताने शेर की तरह चलते, आगे आगे वह पीछे पीछे ऐसी बंठन और रूप रंग में उनकी शिष्य मंडली होती। रास्ते में पैठिया में उनका सुंदर सुडौल शरीर देखकर कितनी आंखें ना निहाल हो उठती। शरीर में इतनी ताकत, लेकिन स्वभाव कैसा? बच्चों सा निरीह निर्विकार। चेहरे पर हमेशा हंसी खेलती रहती, सबके साथ नम्रता से पेश आते, कभी गुस्सा उनमें देखा नहीं गया। सबकी सेवा करने को सर्वदा प्रस्तुत। बच्चे उन्हें देखते ही लिपट जाते। बूढ़ों की आंखें हमेशा उन पर आशीर्वाद बरसाती। जवानों के तो देवता बन चुके थे।
उन दिनों हिंदू मुसलमानों की तनातनी नहीं थी। दोनों दूध चीनी की तरह घुले मिले थे। हिंदू की होली में मुसलमानों की दाढ़ी रंगी होती, मुसलमानों के ताजिए में हिंदुओं के कंधे लगे होते। ताजिए के दिन थे। मेरे गांव में भी ताजिया बना था, यद्यपि एक भी मुसलमान वहां नहीं था। एक बूढ़े मौलवी साहब बुलाए गए थे जो उसके धार्मिक कृत्य कर लेते। हमें सरोकार था सिर्फ ताजिए के निकट हो हल्ला मचाने से। शाम हुई, जल्द खा पी कर सब लोग इकट्ठा हुए। ताशे बज रहे थे, लकड़ी खेली जा रही थी, गदके भांजे जा रहे, पट्टेबाजी हो रही, लाठियों के खेल, तरह तरह के शारीरिक करतब। औरतें और बच्चे मरसिया के नाम पर शोर मचा रहे। खेल कूद में आधी आधी रात बीत जाती। ताजिए के पहलाम का दिन आया। गांव से दूर राजपूतों की एक बस्ती में रनसस था, वहीं ज्वार भर के ताजिए इकट्ठे किए जाते। लोगों की अपार भीड़, तरह तरह के रंगीन कपड़ों की चकमक, बूढ़े, जवान, बच्चे, औरतें तरह तरह के मारू बजा रहे। मरसिए की मीठी धुन में या अली का गगनभेदी स्वर, दिशाएं कांपती, आसमान थर्राता, कलेजे उछलते। जब जवार भर के जवानों का तो यही दिन था। बंठन के आए हुए हैं, कहीं कुश्तियां हो रही हैं, कहीं मेंढे लड़ाए जा रहे हैं, कहीं लाठी, गदके और लकड़ी में हाथ की करामातें दिखाई जाती हैं। देखते देखते दर्शकों का दल दो मतों में विभाजित हो जाता। कोई एक को शाबाशी देता तो कोई दूसरे को। दोनों अपने अपने हीरो की विजय चाहते। कभी कभी इस वीर पूजा के चलते ललकारें लग जाती, आंखें लाल उठती, भुजाएं फड़कने लगती। मालूम होता कि अब मुठभेड़ होकर ही रहेगी। किंतु प्रायः इस भावना पर बुद्धि की विजय होती। थोड़ी देर में समुद्र का ज्वार शांत हो जाता। फिर आंखों में रस, होठों पे हंसी। हम लोग भी अपना ताजिया लिए रन पर पहुंचे थे। एक जगह मेढ़े लड़ाए जा रहे थे, मैं उसी को देख रहा था। मेढ़ों की लड़ाई, वाह क्या कहने। ये छोटे झबरीले जानवर जो अपने मालिकों के पीछे सुधुआ बने फिरते, एक दूसरे पर किस तरह से टूट पड़ते हैं। इनके सींग जब टकराते, जोर के शब्द के साथ जैसे धुआं सा उठ जाता। टक्कर पर टक्कर, जब तक उनमें से एक गिरना पड़े या वे अलग अलग पकड़ ना लिए जाएं। लड़ने से पहले लाल मिर्च उनके मुंह में रखकर जैसे उन्हें और भी उत्तेजित कर दिया जाता। मैं मस्त मगन होकर यह मेंढा लड़ान देख रहा था कि एकाएक बड़े जोरों का हो हल्ला हुआ। सभी लोग एक और दौड़े दौड़े जा रहे हैं और वहां लाठियों की खटाखट जा, जारी है। यह खटाखट खेल की नहीं, कई सिरों से खून के फव्वारे छूट रहे हैं।
और यह बीच में कौन है? बलदेव सिंह? पुराने हंसमुख रसीले बलदेव सिंह नहीं। बलदेव सिंह साक्षात भीम बने हुए, आंखों से अंगारे झड़ रहे। सिर पर जो एक लाठी लगी थी उससे खून निकलकर ललाट से होते भौं के ऊपर जमकर एक लोंदा सा बन गया था। दोनों हाथों से लाठी पकड़े हुए जोरों से चलाए जा रहा था, जिस और इस रूप में निकल जाते हड़कंप मच जाता। देखिए, यह आदमी उनकी ओर लाठी संभाले बढ़ा और उसे देखते ही खड़े हो गए। अपने उसने सॉरी उसने लाठी चला ही तो दी। झट अपनी लाकड़ी लाठी के दोनों छोर अपने हाथों से पकड़कर अपने सिर के ऊपर ले गई। उसकी लाठी की चोट इसी पर ठाई से आकर लगी। दूसरी बार, तीसरी बार, बार बार व्यर्थ जाता देख वह भागा। किंतु अब बलदेव सिंह की बारी है। बलदेव सिंह की एक लाठी और वह जमीन पर चक्कर खाता गिर पड़ा। अरे, यह क्या होने होने जा रहा है? चारों ओर हाहाकार मचा था। भगदड़ फैल गई थी। अब वहां महाभारत मचकर रहेगा सब अनुमान कर रहे थे। कौन किसको क्या कहकर समझाए? कौन किसकी सुनने जा रहा है? फिर बिना बलदेव सिंह को शांत किए क्या शांति हो सकती थी? झट हमारे बूढ़े मामा जी आगे बढ़े और चिल्लाकर कहा, बलदेव! बलदेव सिंह को तो जैसे थरथरी बंध गई, पैर जम गए, हाथ रुक गए। फिर तुरंत संभल कर वह बोले, चाचा जी आप मत रोकिए, इन लोगों को लाठी का घमंड हो गया है। मैं जरा बता देना चाहता हूँ लाठी क्या चीज है। उनकी सांस जोर जोर से चल रही थी, गुस्से में बातें टूट टूट कर निकलती। सचमुच बलदेव सिंह का इसमें कोई हाथ नहीं था, उन्हें लाचार होकर कूदना पड़ा था। एक जोड़ी कुश्ती लड़ी जा रही थी, दोनों बल पहलवान बलदेव सिंह को जानते नहीं थे। उनमें से एक ने फाउल प्ले करना चाहा, बलदेव ने अलग से ही रोका, मना किया, ऐसा करना मुनासिब नहीं। बस इनकी बात सुनते ही उसके पक्ष वाले इन पर इतने बिगड़े, इन यानी बलदेव इतने बिगड़े और गुर्राए, क्योंकि वे लाठी चलाने में इस जवार में सरगना समझ समझे जाते थे। उन्हें बलदेव के बारे में तो ज्ञान नहीं था, उन्हें घमंड था कि उनके सौ खून माफ है। किंतु बलदेव सिंह धौंस को कहाँ बर्दाश्त करते। बात ही बात करख बड़ी आई और उसका नतीजा यह है। खैर, मामा जी के पढ़ने से बलदेव सिंह शांत हुए, किंतु अब तो उनकी विजय भी हो चुकी थी। मैदान उनका था, उनकी शिष्य मंडली के साथ हम किस तरह से शान के साथ उन्हें घर लाए। आज हम विजयी थे, हमारा गांव विजयी था, मानो राम लंका विजय कर अयोध्या पहुंचे थे। अगर शेरशाह या शिवाजी के दिन होते तो बलदेव सिंह फौज में भर्ती होते और सिपाही से होते होते सूबेदार तक हो गए होते, इसमें तो कोई शक नहीं। शक्ल, सूरत, बल, हिम्मत सब कुछ तो उसमें था, उनमें था, जो सामंतशाही के उस युग में उन्हें अच्छे से अच्छा फौजी पद अच्छे से अच्छे फौजी पद पर पहुंचा सके। उस समय बलदेव सिंह किस शान से हमारे गांव में आते। घोड़े पर सवार, कलंगी पड़ी पगड़ी, कलंगीदार पगड़ी, कड़ी कड़ी मूछें, आगे पीछे नौकर चाकर। किंतु किंतु अंग्रेजी राज्य में यह कहाँ संभव था। हाँ, जो संभव था वही हम देखते थे। वीरता अपने लिए कोई निकास का रास्ता तो बनाने वाली ही थी। यह अजीब है हमारी बस्ती, चारों ओर राजपूतों और अहीरों का ठट। राजपूतों में अगर राम की शान तो ग्वालों में कृष्ण की यादवी आन बान। दोनों कौमों में जैसे खानदानी बैर चला आ रहा हो। छोटी छोटी बात पर भी तनाव हो जाता, मूछें कड़ी हो, हो उठती, आंखें लाल हो जाती, लाठियां चलकर रहती। दोनों कौमें दो गिरोह की हैसियत से गिरोहों की हैसियत से लड़ती थीं। तो गिरोह के अंदर भी युद्ध जारी ही रहता था, भाई भाई में, पड़ोसी पड़ोसी में। एक बित्ता जमीन के लिए, आम के एक फल के लिए, शीशम की एक डाल के लिए खून के फव्वारे छूटते। ये युद्ध प्राय आकस्मिक होते। खेत की जुताई हो रही है, पेड़ के नीचे गपशप हो रही है, रास्ता चलते चलते भी लोगों में गुत्थम गुत्थी हो गई। किंतु कभी कभी जमकर भी लड़ाइयां होती। दोनों पक्षों से लोगों का बिटौरा होता, भाई बंद जुटते, कुटुंब कबीले के लोग आते, कुछ लोग पैसे पर भी बुलाए जाते। ऐसे मौके पर और ऐसे मौके आने पर हमारे जवार में कहीं भी कोई जमकर लड़ाई होती तो बलदेव सिंह एक न एक पक्ष से जरूर बुलाए जाते। और यतो धर्मस्ततो जयः, यानी जहाँ धर्म होता है वहीं उसी की जय होगी। उसकी तरह ही जिस तरफ बलदेव सिंह होते उसी पक्ष की जय भी निश्चित होती। एक बार इसी तरह का एक धर्मयुग देख धर्म युद्ध मुझे देखने को मिला। बिसुनपुर के दो भाई जो क्षत्रिय थे, उनमें दांत काटी रोटी थी, लेकिन जब दिल टूटा तो एक दूसरे की जान के दुश्मन बन के रहे। घर द्वार, खेत खलिहान सबका बांट बखरा हो गया। दोनों एक आंगन में रहते भी दो दुनिया के जीव थे। संयोग से उस साल आम के एक पेड़ के लिए दोनों भाइयों में तनातनी हो गई। वह लंगड़ा आम का पेड़ था। हमने जाकर देखा, फलों की गुच्छों से लदी उसकी डाल डाल जैसे जमीन छूने को ललक रही हो। हरे हरे पत्ते उन सफेदी लिए हुए आमों के गुच्छों में न जाने कहाँ छिप रहे थे। काफी पुराना पेड़ था, खूब फैल गया था और हर साल अच्छा फल भी देता था। किंतु इस साल तो वह द्रौपदी के चीर बनकर महाभारत मचाने आया था। फिर यह ललचाने वाला वेश वह क्यों न धारण कर ले।
कहते हैं यह पेड़ बट चुका था, छोटे भाई की बांट में पड़ा था, जो कई साल से उसके फल का उपभोग भी कर रहा था। किंतु बड़े भाई ने, बड़े भाई के लड़के ने जब हिसाब लगाकर देखा कि यह आम का पेड़ तो मेरे हिस्से का है, धोखे से चाचा जी को मिल गया है, पेड़ों की गिनती, खतियान सबको वह अपने पे, अपने पक्ष में पेश करता। किंतु यहाँ खतियान से क्या होने वाला था? अगर तुम्हारा है तो मर्द के बेटे हो, चढ़ के आओ, फल तोड़ लो, खाओ, नहीं तो लुगाई के आंचल में मुंह रखकर सो। सीधा तर्क, सीधी बात। इसके जवाब में एक दिन तय कर दिया गया, अगले सोमवार को डंका बजा के हम फल तोड़ेंगे। चुप चोरी जो काम करे उसकी ऐसी तैसी। दिन तय हुआ, घड़ी तय हुई। दोनों तरफ से घिटोरा होने लगा। बलदेव सिंह के पास भी दोनों पक्ष से निमंत्रण आने लगे, किंतु यहाँ तो कृष्ण जी की टेक थी, जो खुद मेरे पास पहले आएगा उसका साथ दूंगा। यह चिट्ठी पत्री क्या चीज। बड़े भाई का बेटा एक दिन घोड़े पर पहुंचा, उससे बातचीत हो ही रही थी कि छोटे भी पहुंचे। किंतु तब तक बलदेव सिंह वचन दे चुके थे। दूसरे दिन सशिष्य मंडली वह विष्णु बिसुनपुर जा पहुंचे। आज ही युद्ध होने वाला था। लड़ाइयों से दूर ही रहना चाहिए, क्योंकि प्रायः निर्दोष भी उसमें फंस जाते हैं, पिट जाते हैं। बड़े बूढ़ों की इस आज्ञा की अवहेलना करके भी कौतूहलवश मैं दर्शकों की उस भीड़ में शामिल हो गया जो भिन्न भिन्न दिशाओं से बिसुनपुर जा रहे थे। बिसुनपुर उस दिन कुरुक्षेत्र बना हुआ था। बीच में वह आम का पेड़ निश्चय निर्द्वंद खड़ा है। दो और दोनों प्रतिद्वंद्वियों की जमात जुड़ी हुई। भालों की फलियां धूप में चमचम कर रही हैं। गंडासे दिन में भी चांद से चमक रहे हैं। फरसे परशुराम की याद दिलाते हैं। लाठियां उछल रही हैं धामिन सांप की तरह। हाँ, तलवार की बहुत ही कमी थी, क्योंकि उस पर अंग्रेजी राज की शनि दृष्टि पड़ चुकी थी। पर लठैतों का कहना था, जो मार भाले और फरसे की होती है यह तलवार की कहाँ। मैं उनके तर्कों को नहीं भूला था। मेरी विस्मय विमुक्त आंखें तो इन तैयारियों को देख रही थी। रह रहकर जय ध्वनियां होती, ललकारें उठती। जब तब आल्हा के कुछ कड़खे भी सुनाई देते। बोलो महावीर स्वामी की जय कहकर दोनों महा दोनों पक्ष के योद्धा आपस में भिड़ने के लिए आम की ओर बढ़े। दर्शकों के कलेजे धक धक करने लगे। अरे कुछ देर में ही इनमें से कुछ मर चुके होंगे, कुछ घायल पड़े होंगे। उफ, मेरे मुंह से अच्छी तरह निकल भी नहीं पाई थी कि देखा कि बड़े भाई के पक्ष में सबसे आगे बलदेव सिंह हैं। सबसे आगे बलदेव सिंह, उनके दोनों बाजू मेरे ही गांव के उनके दो प्रधान शिष्य।
बलदेव सिंह के सिर पर केसरिया रंग का मुरेठा है, पैर में वही बूट, वही लंबा चौड़ा कुर्ता देह में, किंतु उसके घेरे को कमर के निकट एक पट्टी से कस रखा है, जिससे फुर्ती से उछलने कूदने में दिक्कत न हो। उनकी धोती प्रायः ही हाफ़ पैंट का काम करती। चेहरा कैसा लाल भभूका बन रहा था। वह आगे बढ़े आम के पेड़ के निकट पहुँचे। दोनों शिष्यों को इशारा किया, वे झट पर पेड़ पर चढ़ गए, झट से पेड़ पर चढ़ गए और लगे आम की डाल को झकझोर कर निर्दयता पूर्वक फलों को गिराने। कोई मा, माई का लाल है जो कोई माई का लाल है तो आवे। बलदेव सिंह गरज उठे, जिनकी ओर विपक्षी दल भौचक होकर देख रहा था, जैसे वह भी दर्शकों का ही दल हो। किंतु उनकी इस चुनौती से मानो दुश्मन दल को आत्मज्ञान हो आया। फिर क्या था, दोनों दलों में गुत्थम गुत्थी शुरू हो चली। लाठियों की खटका खटाखट, गंडासे की चुप चुप और बरसों की सनसनाहट से वायुमंडल व्याप्त था। जय ध्वनियों के साथ हाहाकार भी। किसी के सिर पर लाठी लगी, किसी तरह खोपड़ी फूट कर दो टूक हो गई। वह गिर पड़ा और खून की धारा बह रही है। किसी के बह रही थी। किसी के पेट में भाला चुभा, भाले की फली के साथ उसकी अंतड़ी बाहर आ गई है। अंतड़ी को दोनों हाथों से पकड़े वह औंधा पड़ा है। जो हाथ एक मिनट पहले लाठी भांज रहा था, गंडेसे के एक ही वार ने उसे शरीर से अलग कर दिया है। वह रक्त सिक्त ज़मीन पर अब भी रह रह कर उछल जाता है। चारों ओर खून, चीख, मेरी तो आँखें बंद हो गईं। जब आँखें खुली तो सारा किस्सा खत्म है। बड़े भाई का कब्जा उस पेड़ पर हो चुका है। उस कब्जे में बलदेव सिंह का बड़ा हाथ था। मैं अपने इस हीरो को देखना चाहता था, किंतु मालूम हुआ पुलिस सुपरिटेंडेंट साहब अब जब तमाशा खत्म हो चुका है, तशरीफ़ लाए हैं और लोगों ने बलदेव सिंह को वहाँ से हटा दिया है। बलदेव सिंह, विजय तुम्हारी, अब तो रुपयों का खेल है, तुम हटो, अब काम मेरा है, बड़े भाई के बड़े साहबजादे ने कहा और चलते समय बलदेव सिंह के गले में एक मोहर माला डाल दी। और उसी बलदेव सिंह की यह लाश हमारे सामने पड़ी है, सिर चूर चूर जैसे भुरता बना दिया हो, खून और धूल से सराबोर, जिस ललाट से तेज बरसता उसी पर मक्खियाँ भिन भिन आ रही हैं। एक आंख धंस गई, दूसरी भी बाहर निकल आई, होंठों को छेद कर दांत बाहर निकल रहे हैं। नहीं नहीं, यह हमारा बलदेव नहीं हो सकता। बलदेव सिंह की ऐसी गत। एक गंडासा गहरा कंधे पर लगा है, वह बाह लटक सी गई है, दूसरी बाह का पूरा पंजा गायब, छाती वैसी ही तनी है, पहले से कुछ ज़्यादा ही फूली हुई, किंतु पेट की सारी आंतें बाहर निकल आई हैं। आंत का यह ढेर कैसा भयानक, कैसा विभत्स। नहीं नहीं, यह हमारा बलदेव नहीं हो सकता। पैरों को जैसे किसी ने मकई के डंठल सा पीट रखा है, आड़े तिरछे बन रहे, कहीं अजीब फूला हुआ, कहीं खून बह रहा। बह कहाँ रहा, बहाव तो कब का बंद हो गया। अब तो काले बने खून के धब्बे मात्र, जिन पर हाँ, जिन पर मक्खियां भिन्ना रही। नहीं, यह हमारा बलदेव सिंह नहीं हो सकता। बलदेव सिंह की ऐसी गत, जिस शरीर को देख देख कर आंखें नहीं आघाती थी, माएं जिसे देखकर कहती मेरा बेटा ऐसा ही शरीर धन पावे। युवतियां मन ही मन गुनती, धन्य वह नारी जिसे ऐसा पति मिला। अगले जन्म में हे भगवान मुझे बलदेव सिंह जैस बलदेव सिंह की ही दासी बनाना। बूढ़े देखते तो कहते बेटा बेटा शतजीव, नौजवान जिस पर पागल हो बिना मोल के गुलाम बने पीछे लगे फिरते, वही शरीर आज यहाँ सामने पड़ा है, खून से लथपथ, धूल से भरा, क्षत विक्षत, कुरूप कुडौल बना, और ये कमबख्त मक्खियां जिस पर भिन भिन कर रही हैं। किसने गत की इस शेर मर्द की ऐसी? किसकी मां ने दूसरा शेर पैदा किया? काश किसी किसी शेर ने यह हालत की होती। दो शेर लड़ते हैं, एक गिरता है, ऐसा ही होता है। इसके लिए अफसोस की क्या बात। बलदेव सिंह तो ऐसी ही मृत्यु चाहते थे, उन्होंने मौत की परवाह कब की? मौत की आंखों में आंखें डालकर मुस्कुराना, यही तो बलदेव सिंह थे। क्षत्रिय की तरह युद्ध क्षेत्र में काम आऊं, खेत रहूं, यही तो उनकी कामना थी। यह कामना पूरी हुई। वह वीर गति पाकर सूर्य मंडल को भेद कर अमरपुरी गए, इसमें तो कोई शक नहीं। किंतु जिन हाथों ने यह काम किया, क्या, क्या वे वीर के हाथ थे, शेर के पंजे थे? नहीं नहीं, कुछ सियारों ने, बुजदिलों और कायरों ने छुपकर घात लगाकर बड़े बुरे मौके पर बड़े बुरे ढंग से यह कुकर्म किया। उसकी कल्पना भी खून को खौला देती है, उत्तेजित कर देती है। उफ रे। एक दिन जवाहर के एक गांव की एक विधवा मेरे गांव बलदेव सिंह का नाम पूछती पूछती आई। उस बेचारी के साथ एक छोटा बच्चा था, उसी का बच्चा। उस विधवा के अबलापन से और उस क्षत्रिय कुमार के बचपन से फायदा उठाकर उसके पट्टीदारों ने उसका धन हड़प लिया था। विधवा के कानों में बलदेव सिंह की यशगाथा पड़ी थी। वह तो हमारे जवार के घर घर में जवान जवान पर व्याप्त थे। विधवा पहुंची बलदेव सिंह के दरबार में अरज लगाने। जब पट्टीदारों को मालूम हुआ वह बलदेव सिंह के पास जा रही है तो ताने देते हुए कहा था, जा नया शौहर बुला ला। नया शौहर? शटरानी का नया शौहर? बाबू मेरी लाज रखो। सारी कहानी कहती हुई वह बलदेव सिंह के पैरों पर गिर पड़ी। बलदेव सिंह ने बच्चे को कंधे पर बिठाया और चल पड़े उस गांव को। जब गांव से जा रहे थे उन्हें मैंने देखा था। प्रणाम भाई जी, मैंने कहा। चेहरे पर गुस्से की छाप स्पष्ट थी, किंतु स्वाभाविक हंसी हंसते हुए आशीर्वाद दिया और कहा, एक अबला की रक्षा में जा रहा हूं बबुआ, दो चार दिनों में लौटता हूँ।
बलदेव सिंह नहीं लौटे, लौटी है उनकी यह लाश। वहां जाते ही उन्होंने पट्टीदारों को चुनौती दे दी। दूसरे दिन विधवा के छीने हुए एक खत पर, एक खेत पर हल भी चढ़ा दिया। कोई नहीं बोला, कौन बोलता। एक के बाद एक दूसरे खेत विधवा के कब्जे में आने लगे। बहुत दिनों की गई अमराई पर अब उसका कब्जा था। उस बागीचे की एक लीची की डाल में झूला डालकर उस क्षत्रिय कुमार को बलदेव सिंह झुलाते रहते। जो लोग विधवा के पट्टीदारों के डर से कल बोलते नहीं थे, अब वे बलदेव सिंह को शाबाशी देते हुए उस छोटे से बच्चे से अपना पुराना नाता जोड़ते, क्योंकि वह विधवा अबला नहीं थी। पिता खोकर उस बच्चे ने एक धर्म का पिता पा लिया था। बलदेव सिंह के साथ उनके कुछ शिष्य भी गए थे। अब मामला पूरी तरह शांत हो चला। उस गांव के भी काफी लोग उनके पक्ष में आ गए थे। तब उन्होंने एक एक करके अपने शिष्यों को वहां से रवाना कर दिया। बेचारी विधवा पर ज्यादा खर्च का बोझ क्यों रहने थे। अंततः एक दिन तय किया, अब मैं भी जाऊंगा। और वह कल नहीं देख सके। उनकी आदत थी बहुत सवेरे बिल्कुल मुंह अंधेरे शौच को जाते, गांव से दूर निकल जाते। जब तक तनाव था अपने साथ किसी शिष्य को भी ले लेते थे। हथियार तो हमेशा अपने पास रखते ही, कम से कम हाथ में लाठी और कमर में गंडासे की फली, जिसे बात की बात में लाठी में लगाकर प्रलंकर बन जा सकते। किंतु उस दिन निश्चिंत हो सिर्फ लोटा लेकर ही निकल पड़े थे। सारा गांव भोर की सुख निंदिया ले रहा था, किंतु उनके लिए मौत का फंदा डाला जा चुका था। एक नीची खाई में वह शौच के लिए शौच के लिए बैठे ही थे कि उनके सिर पर लाठी का एक वज्र प्रहार हुआ। एक क्षण के लिए वह जैसे बेहोश हो गए, फिर तुरंत उठ खड़े हुए। सामने पड़े लोटे को हाथ में उठाकर उसी से ढाल का काम लेने लगे। दूसरी लाठी लोटे पर टन सी आवाज, तीसरी लाठी फूल का वह लोटा चूर चूर हो रहा। फिर क्या था, लाठी गंडासे बर्छे चारों ओर से बरसने लगे। बीच से उछलकर एक बार उस चक्रव्यूह से अभिमन्यु की तरह निकलने की कोशिश भी की, किंतु फिर गिर गए, घेर लिए गए। और आह, उस सन्नाटे के आलम में जब दुनिया भोर की सुख नींद ले रही थी, उन कायरों ने, सियारों ने इस शेर मर्द की वह दुर्गति की जो यह हम अपने सामने देख रहे हैं। एक भोर थी जब मैंने बलदेव सिंह का वह रूप देखा था, आभामय, जीवनमय, यौवनमय। और आज भी एक भोर है जब हम उन्हें इस रूप में देख रहे हैं। उफ, आह। यह था रेखाचित्र बलदेव सिंह। माटी की मूर्तें के सभी रेखाचित्र आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगे और ये सभी पॉडकास्ट के रूप में है। इनकी एक अलग से playlist मैंने बना दी है। इसका।